तो दोस्तों, आप सबका स्वागत है Priyanka ki rasoi में। तो आज हम बनाएँगे लौकी से पनीर की सब्ज़ी, जो कि खाने में बहुत टेस्टी होती है और बनाना और भी ज़्यादा आसान है। तो अगर रेसिपी अच्छी लगे तो चैनल को लाइक कर दे और सब्सक्राइब कर दे। तो यहाँ जो है हमने आधी लौकी ले ली है, तो अब इसे जो है हम अच्छे से छील लेंगे। तो देखिए यहाँ जो है हमारे यहाँ जो है लौकी को घिया कद्दू कहा जाता है। आपके यहाँ क्या कहा जाता है हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो यहाँ जो हमने लौकी को छील लिया है, तो अब इसे हम स्लाइसेस में काट लेंगे और उसके बाद इसे हम छोटे-छोटे टुकड़ों में काटेंगे। तो आपको जैसे सुविधा हो आप उस हिसाब से जो है इसे टुकड़ों में काट लें। तो देखिए हमने इस तरीके से जो है छोटे-छोटे टुकड़ों में लौकी को काट लिया है। तो देखिए यहाँ हमने सभी लौकी को काट लिया है। अब इसे जो है हम ग्राइंडिंग जार में डाल देंगे। तो देखिए हमने यहाँ पे सभी लौकी को ग्राइंडिंग जार में डाल दिया है। तो अब यहाँ पर जो है हम दो चम्मच दही डालेंगे। हमारे पनीर में जो है ना थोड़ा खट्टापन होता है, इसलिए हम यहाँ पे दही डाल रहे हैं। और एक पिंच यहाँ पे मीठा सोडा डालेंगे, या आप चाहे तो यहाँ पे इनो डाल सकते हैं और इसे हम पीस लेंगे। तो देखिए यहाँ पे हमने लौकी को पीस लिया है और अब यहाँ पर हम इसमें दो चम्मच चावल का आटा डाल देंगे। चावल का आटा जो है इसे बाइंडिंग करने का काम करेगी। तो अगर चावल का आटा ना हो तो आप यहाँ पे मैदा भी डाल सकते हैं। और यहाँ पे जो है अब हमने एक प्लेट ले लिया है और इसे अब हम तेल डालकर जो है चिकना कर लेंगे। तो देखिए हमने यहाँ पे प्लेट को जो है चिकना कर लिया है और यहाँ पे जो हमने लौकी का पेस्ट बनाया था वो पेस्ट अब इस प्लेट पे हम डाल करके अच्छे से अब हम फैला लेंगे चारों तरफ। तो देखिए हमने यहाँ पे लौकी के पेस्ट को अच्छे से चारों तरफ फैला लिया है। तो अब इसे हम साइड में रख देंगे। और यहाँ जो है हमने दो हरी मिर्ची और आठ से दस कली यहाँ पे लहसुन ले लिया है, तीन छोटे साइज के प्याज है और एक टमाटर है ले लिया है। तो टमाटर को जो है इस तरीके से जो है हम बीच में कट लगा देंगे, जिससे जब हम इसे बॉईल करेंगे ना तो इसका छिलका जब हटाएँगे तो ये आसानी से इसका छिलका हट जाएगा। तो यहाँ जो है हमने कढ़ाई में पानी गर्म होने के लिए रख दिया था। तो यहाँ पे हम टमाटर प्याज डालेंगे, हरी मिर्ची डालेंगे और साथ में इसमें हम लहसुन डालेंगे। तो देखिए हमने यहाँ पर सभी चीज़ें पानी में डाल ली है। अब इसे एक बड़े कटोरी से जो है अच्छे से इसे हम ढक कर देंगे, जिससे हमारा प्याज टमाटर जो है अच्छे से ढक जाएगा। और इसके ऊपर जो है हम ने जो लौकी का बैटर है बनाया था, प्लेट में रखा था, वो इस पे डालेंगे और इसे ढक कर जो है मीडियम फ्लेम पे दस से पंद्रह मिनट के लिए हम पकाएंगे।
तो देखिए यहाँ पे जो है 10 से 15 मिनट हो गया है और हमारा जो लौकी का बैटर है वो अच्छे से सेट हो गया है तो इसे हम निकाल लेंगे। तो देखिए हमने इसे निकाल लिया है और अब हम यहाँ पर जो हमने प्याज टमाटर बॉईल होने के लिए रखा था उसे भी अब हम निकाल लेते हैं। तो देखिए यहाँ हमारा प्याज टमाटर जो है वो भी अच्छे से बॉयल हो गया है। तो इसे भी अब हम निकाल लेंगे और पानी को हम नहीं फेंकेंगे क्योंकि पानी में सभी मसालों का फ्लेवर है तो हम ये पानी बाद में हम ग्रेवी में यूज करेंगे। और यहाँ पे हमने तेल गरम होने के लिए रख दिया था तो अब इसमें हम एक पिंच हींग और हाफ़ चम्मच जीरा और तेज़पत्ता डाल देंगे। और इधर जो हमने टमाटर, प्याज और लहसुन का जो हमने उबाला था उसका पेस्ट इसमें अब हम डाल देंगे। और इसे हम दो मिनट के लिए जो है भूनेंगे। तो हमें इसे ज़्यादा नहीं भूनना है क्योंकि हमारा प्याज, टमाटर जो है वो बॉईल किया हुआ है तो उसका कच्चापन निकल गया है। तो देखिए दो मिनट हो गया है तो अब इसमें हम सूखे मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पे हाफ़ चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर डालेंगे। यहाँ पर आप काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं, उससे एक अच्छा कलर आएगा। तो मेरे पास अभी नहीं था तो मैंने नहीं डाला है। और हाफ़ चम्मच जो है जीरा पाउडर डालेंगे। और इसके बाद इसमें जो है हम एक चम्मच सब्ज़ी मसाला डालेंगे। आप इसमें छोला मसाला या फिर पनीर मसाला या किचन किंग डाल सकते हैं। और अब हम इन सभी को जो है अच्छे से मसाले के साथ मिक्स कर लेंगे। तो देखिए हमने इसे मसालों के साथ मिक्स करते हुए अब इसे अच्छे से भूनना है, जिससे कि इसमें से एक अच्छी सी खुशबू आने लगे। तो देखिए हमने यहाँ पर मसालों को जो है अच्छे से भून लिया है और इसमें जो ऑयल है वो भी अब दिखने लगा है। तो हमारा मसाला अच्छे से भून गया है। तो अब इसमें हम दो चम्मच मलाई डालेंगे। यहाँ पे आप क्रीम भी डाल सकते हैं, जैसे रेस्टोरेंट में जब हम जाते हैं ना तो वहाँ पे जो हमें मिलता है खाने के लिए क्रीम डला हुआ सब्ज़ी, वो खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। उसी तरीके से जब हम यहाँ पर डालेंगे ना तो वो सब्ज़ी जो हमारा बहुत ही टेस्टी बन करके तैयार होगा। और इसे हम लगातार चलाते हुए हम पकाएँगे मसालों को। तो अब यहाँ पर हम नमक डाल देते हैं स्वाद अनुसार और अच्छे से अब हम मसाला को हम भूनते हैं।
तो देखिए हमने मसालों को अच्छे से चलाते हुए भून लिया है और यहाँ पर जो है हमारा मसाला जो है वो अच्छे से भून गया है। इसमें जो ऑयल है वो भी सेपरेट हो गया है और हमारी मसाले में जो है एक अच्छी सी खुशबू आने लगी है। आप देख सकते हैं मसाला हमारा कितना अच्छा भून करके तैयार हो गया है। तो अब जो हमने वहाँ पानी रखा हुआ था, वो प्याज टमाटर जो हमने बॉईल किया था, वही पानी अब यहाँ पर हम ऐड करेंगे। तो पहले हम थोड़ा सा ऐड करेंगे और मसालों को जो है अच्छे से अब हम मिक्स कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पे हमने मसालों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो अब जो हाफ़ गिलास पानी और बचा हुआ है, वो भी इसमें अब हम डाल देंगे। तो देखिए यहाँ पे हमने टोटल एक गिलास पानी इसमें डाल दिया है और इसे अब हम अच्छे से मिक्स कर देते हैं और अब इसमें हम बॉयल आने देते हैं। तब तक चलिए इधर हम अपना जो लौकी का हमने बनाया था पनीर वो देख लेते हैं। तो देखिए हमारा पनीर जो वो अच्छे से सेट हो गया है, हाथ में बिल्कुल भी चिपक नहीं रहा है। तो अब इसे हम कट कर लेंगे। तो इसे आप अपने पसंद से जो भी शेप देना चाहें वो शेप दे सकते हैं। तो मैं यहाँ पे पनीर का शेप दे रही हूँ। तो देखिए ये कितना स्मूथ बन करके तैयार हुआ है। हमने इस तरीके से इसे स्क्वायर शेप में इसे हमने काट लिया है। तो चलिए मैं आपको एक निकाल करके दिखाती हूँ ये कितना सॉफ्ट बन करके तैयार हुआ है। तो अब जो आप ये सब्ज़ी जिसे भी खिलाएँगे ना तो वो बिल्कुल भी नहीं बता पाएँगे कि ये पनीर की सब्ज़ी है या फिर लौकी की सब्ज़ी है। तो देखिए हमने यहाँ पे सभी पीसेस को जो है प्लेट में निकाल लिया है और यहाँ पर जो हमारी ग्रेवी जो है बन करके तैयार हो गई है, ग्रेवी में उबाल आ गया है। तो अब यहाँ पे जो हमने पनीर के पीसेस काटे थे वो इसमें अब हम ऐड करेंगे और दो मिनट के लिए हम लो टू मीडियम फ्लेम पे इसे हम पकने देंगे। तो ये सब्ज़ी जो है खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। जब मैंने ये सब्ज़ी अपने हस्बैंड को दी खाने के लिए तो मेरे हस्बैंड को बिल्कुल भी पता नहीं चला कि जो ये पनीर की सब्ज़ी है या फिर लौकी की सब्ज़ी है। जब हमने अपने हस्बैंड से पूछा कि जो पनीर की सब्ज़ी कैसी बनी है तो बोले बहुत टेस्टी बनी हुई है। तो इसे जो है आप रोटी, चावल, पराठा के साथ गर्मा गर्म सर्व करें और आप जिसे भी खिलाएँगे ना तो वो बिल्कुल भी नहीं बता पाएँगे कि जो ये किस चीज़ की सब्ज़ी है। तो एक बार ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई करें और रेसिपी अगर अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक कर दें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें फैमिली फ्रेंड्स में और सब्सक्राइब कर दें और कमेंट करें कि रेसिपी कैसी बनी है। Thanks for watching.